बंसल जी, नसों की ही बात करेंगे क्योंकि नसों की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और फिर जब कोई इलाज नहीं बचता तो फिर डॉक्टर्स ही कहते हैं कि कहीं ना कहीं आपको स्टंट की ज़रूरत पड़ेगी, आपको स्टंट डलवाना पड़ेगा और व्यक्ति स्टंट डलवा लेता है। प्रॉब्लम वही की वही है, बस एक ऑप्शन के तरह पर इस स्टंट को देखा जाता है।
नहीं देखो, ज़्यादा जब ब्लॉकेज होता है स्टेंट डलवाने में फ़ायदा है, क्योंकि मान लो बिल्कुल ही ब्लॉक हो गया हार्ट की नस, वहाँ कोलेस्ट्रॉल जम जाता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों, आप वक्त रहते इलाज कर रहे। देखो ये स्टंट है, ये क्या है, पैन के छल्ले की तरह होता है, तो अब ये स्टंट डॉक्टर कर देते हैं तो खून यूँ का यूँ चलता रहता है, लेकिन बीमारी जो गाढ़ा पड़ा हो तो यूँ का यूँ रहा खून में, यहाँ से नहीं तो और कहीं हो जाता है। फिर ये मतलब स्थिति कंडीशन हो जाती है, फिर कई बार दो दो तीन तीन छल्ले डल जाते हैं, फिर मतलब न होता, फिर बीमारी आ जाती है, हार्ट का ऑपरेशन हो जाता है। कई बार बाईपास सर्जरी होने के बाद भी फिर दोबारा हो जाती है दस पाँच साल में, ये नहीं है कि वो ठीक हो गया। तो इसलिए मैं ये दोस्तों आपको सलाह देना चाहता हूँ, नसों का खोलने का कोर्स आपने ज़रूर करना चाहिए। वो योग में भी, प्राकृतिक चिकित्सा में, आयुर्वेद में भी बहुत अच्छा है, क्योंकि एलोपैथी इलाज मतलब पर्टिकुलर बीमारी पर काम करती है, वो कोई नसों का खोलने का उसका कार्य नहीं होता। मान लो जी कंपन का रोग आ गया तो उसमें एक गोली दे देते हैं जो माइंड को कर देती है, तो कंपन थोड़ा रुक जाता है। लेकिन मैं कह रहा हूँ जब आप नसों को खोल लोगे तो बहुत अच्छा आराम पड़ेगा, क्योंकि नसों को खोलना बहुत ज़रूरी है। जैसे अब मान लो किडनी का ख़राब होने लगी आपकी बीमारी, किडनी खराब नहीं है, ये रोग आया वहाँ से जब किडनी में प्रॉपर उनका खून का संचार नहीं हो रहा था, धीरे धीरे वो किडनी छलनी की तरह छान नहीं पाती, तो क्रिएटिनिन बढ़ने लग जाता है, ब्लड यूरिया बढ़ने लग जाता है, सोडियम बढ़ने लग जाता है, प्रोटीन भी उसमें आने लग जाता है। मतलब फिर धीरे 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 क्रिएटिनिन एक पॉइंट चार से एक पॉइंट छः होगा, दो पॉइंट हो जाएगा, फिर पंद्रह ही दिन में और बढ़ जाएगा, फिर बीमारी धीरे धीरे और तेज़ी से बढ़ती रहती है। तो आप जैसे ही क्रिएटिनिन अगर आपका बढ़ने लग जाए तो तुरंत अगर इलाज ले लोगे, आयुर्वेद में भी बहुत अच्छा इलाज है, एलोपैथी में तो है ही है। एलोपैथी में भी क्या है कि वो बीमारी को रोकने की दवाई देते हैं, उसको ठीक करने की दवाई नहीं देते। और योग में, प्राकृतिक चिकित्सा में और आयुर्वेद में बीमारी को जड़ पर उसकी काम करके उसको दुरुस्त किया जाता है और उसका बहुत अच्छे इफेक्ट आते हैं और लॉन्ग टाइम तक आरा, आराम पड़ता है आपको। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ अगर आपका क्रिएटिनिन बढ़ने लग गया है, किडनी में कोई भी रुकावट आ गई है, पेशाब आपको बार बार रात को जाना पड़ता है, पेशाब या रुक रुक का आता है या धार के द्वारा नहीं आता, या पेशाब में जलन होने लग जाती है, या पेशाब गए फिर आ गया, या कई बार रास्ते में चलते ही चलते पेशाब निकल जाता है, तो ये किडनी की निष्क्रियता होती है, मतलब किडनी पूरा कार्य नहीं कर पा रही, वो अपने फ्लो में काम नहीं कर रही। तो तुरंत मैं कह रहा हूँ आयुर्वेदिक डॉक्टर से भी सलाह लें और इसका कोर्स करें। इसका बहुत ही मैं कह रहा हूँ अच्छा इलाज आयुर्वेद में, प्राकृतिक चिकित्सा में, योग में तो ही है। तो जिनको भी ये मान लो किडनी जैसी समस्या हो तो एक तो मुल्तानी मिट्टी का लेप लगाने लग जाए, उससे भी बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। पूरे मुल्तानी मिट्टी का लेप लगाए किडनी पर, उस पर भी, तो उससे बहुत कईयों का प्रोस्टेट बढ़ने लग जाता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों, वो भी नसों की कमजोरी है और कुछ भी नहीं है, है बीमारी नसों की कमजोरी। कहीं आप ये सोचो किडनी की प्रॉब्लम है ना, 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 जो खून का उसमें संचार किडनी में नहीं जा पा रहा, वो किडनी अपना पूरा कार्य नहीं कर पा रही, वो नसों की रुकावट है। लेकिन कई बार क्या होता है, पहले किडनी को जो वहाँ पर जो बीमारी है उसको ठीक कर दिया जाता है, फिर नसों का कोर्स करवा दिया जाता है, तो उसमें बहुत अच्छे लाभ मिल जाते हैं। वो आयुर्वेद में इसका बहुत ही मैं कह रहा हूँ अच्छा इलाज है। तो आप यही करें, वक्त रहते अगर आपका क्रिएटिनिन बढ़ने लग गया है, ब्लड यूरिया बढ़ने लग गया है, तो तुरंत मतलब डॉक्टर से सलाह लें, फिर देर ना करें। हाँ, जो इलाज आप करा रहे हो वो भी कराते रहे, साथ में दूसरा लेंगे तो और अच्छा लाभ मिल सकता है।